Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. Well, हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Chapter नंबर 8 का exemplar solution. So exemplar solution तो हम यहाँ पे करेंगे ही, लेकिन अगर आपने Chapter को नहीं पढ़ा है तो वो पहले आप पढ़ सकते हैं। किस तरह से पढ़ेंगे भाई, आप देख सकते हैं w w w dot magnet brains dot com पर जाकर के, वहाँ पर आपको पूरा कंप्लीट Chapter मिल जाएगा, उसके टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सब कुछ हमने आपको वहाँ पढ़ाया हुआ है। क्योंकि जब आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो उसके पहले आपको सारे कॉन्सेप्ट अगर क्लियर होंगे तो आप इसे बेहतर तरीके से कर पाएंगे। जब हम एग्जाम्पलर सॉल्व करेंगे या फिर हम कोई भी सॉल्यूशन सॉल्व करते हैं तो आप हर चीज़ को बहुत अच्छे से समझिएगा, क्योंकि कई बार एग्जाम्पलर को जब आप सॉल्व करते हो तो आपको कोई नई चीज़ भी सीखने को मिलती है। कभी भी क्वेश्चंस को आपको रटना नहीं है, आराम से समझिए ताकि आप उसे बहुत अच्छे से आंसर कर पाएं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं एग्जाम्पलर का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, जिसमें पूछा गया है a fire alarm usually detect smoke in case of fire. ठीक है, फायर अलार्म कब आपका डिटेक्ट करता है स्मोक को? जब फायर लगी हो, क्योंकि फायर के बाद स्मोक प्रोड्यूस होती है और फिर स्मोक को सेंस करके वो क्या करता है, अलार्म बजाता है। Where should such an alarm be placed in a room? अब आपने एक फायर अलार्म लेकर के आ गए, अब आप उसे कहाँ लगाओगे? नियर द डोर, क्या आप डोर के पास लगाएंगे? ऑन द फ्लोर, फ्लोर पर लगाएंगे, ऑन एनी वॉल या फिर ऑन द सीलिंग। वेल, अगर डोर पे लगा दिया तो कोई मतलब नहीं है, फ्लोर पर लगाने का भी कोई मतलब नहीं है, ना ही किसी वॉल पर लगाने का। ये ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ? क्योंकि देखिए, जब भी कहीं फायर लगती है या फिर जब भी फायर की कंडीशन होती है तो जब जो भी धुआं उठता है, एक्चुअल में वो जो फ्लेम है या फिर जो आपका स्मोक है वो क्या है, वो है आपकी हॉट एयर। तो हॉट एयर किस साइड जाती है? हॉट एयर जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में जाती है, मतलब ऊपर की तरफ। जैसा अपन पहले भी पढ़ चुके हैं कि जब भी एयर गर्म होती है, वार्म होती है, तो वो हल्की हो जाती है और ऊपर की तरफ उठना शुरू हो जाती है। तो इसीलिए क्या होगा कि ये जो फायर अलार्म है उसे आप किस जगह पर लगाएंगे? सीलिंग पर, क्योंकि सीलिंग कहाँ पर होती है? ऊपर की तरफ होती है। तो जो स्मोक है वो सीधे ऊपर की तरफ उठेगी। कभी आपने स्मोक को क्या ऐसे या ऐसे चलते हुए देखा है? जी नहीं। हवा अगर आती है उस डायरेक्शन में तो वो मुड़ती है, लेकिन उसका डायरेक्शन हमेशा अपवर्ड ही रहता है। ठीक है, तो वॉल पर लगाएंगे तो भी स्मोक वॉल को टच नहीं कर पाएगी, ना तो फ्लोर पर तो बिल्कुल भी नहीं जाएगी। ठीक है, और अगर आपने डोर पे लगाया तो भी वो वॉल के पैरेलल ही है, तो वहां पर भी आपका अलार्म उसे जल्दी से सेंस नहीं करेगा। सबसे जल्दी सेंस कहाँ करेगा? सबसे जल्दी सेंस करेगा ये सीलिंग पर, क्योंकि जो हॉट एयर है वो कहाँ जाती है? वो राइसेस अप होती है, राइज अप होती है, मतलब कि ऊपर की तरफ जाती है। इसीलिए इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑन द सीलिंग। ठीक है, कहां पर लगनी चाहिए? सीलिंग पर, राइट। चलिए, सो यहां पर आपका जो पहला क्वेश्चन है उसका ऑप्शन था ऑप्शन नंबर डी। इसे करते हैं क्लियर और आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ।
First systematic diagrams are shown in figures. आपको यहाँ पर चार डायग्राम्स दिए हुए हैं। Depict the direction of sea breeze, which of them gives the correct direction. Well, आपको बताना है इसमें से कि सी ब्रीज की डायरेक्शन इनमें से कौन बता रहा है। तो आपको मैं सी ब्रीज के बारे में बता दूं, सी ब्रीज मतलब सी की तरफ से आने वाली हवा, ठीक है, उसे आप क्या कहते हो, sea breeze. Sea breeze generally कब होता है? सी ब्रीज जो है वो दिन के टाइम पर होता है। क्यों होता है ये तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, आपको फटाफट से फिर से बता देती हूँ। दिन के टाइम में क्या होता है, लैंड पर हीट ज़्यादा हो जाती है, लैंड जो है वो जल्दी हीट को एब्जॉर्ब करते हैं, इसलिए वहाँ की जो एयर है वो ऊपर उठ जाती है। तो लैंड एरिया में क्या होता है, लैंड के एरिया में जो हवाएं हैं वो ऊपर उठ जाती हैं और यहाँ पर लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाता है, ठीक है। और सी के साइड पर क्या होता है, क्योंकि पानी होता है इसलिए जो हवाएं हैं वो नीचे की तरफ रहती हैं, ठंडी रहती हैं, ठीक है। तो वहां पर क्या होता है, हाई प्रेशर रहता है, इसीलिए जब ये जो लो प्रेशर वाली जगह पर हवाएं ऊपर उठ जाती हैं तो इनकी जगह को ऑक्यूपाई करने के लिए जो हवा है वो कहाँ से कहाँ बहती है, वो बहती है सी से किस तरफ, लैंड की तरफ। क्लियर? चलिए तो अब अपन इस डायग्राम को देख लेते हैं कि इस डायग्राम में उन्होंने बताया हुआ है कि करेक्ट डायरेक्शन क्या है, ठीक है। तो देखिए अगर आप डायरेक्शंस को देखें ध्यान से तो ये जो ब्लू वाली लाइन दिख रही है आपको, ये सी की वेव्स बता रही हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो रेड वाली लाइंस हैं वो आपको हॉट एयर के बारे में बता रही है, ठीक है। मतलब कोल्ड कोल्ड एयर ऑब्वियसली बात है सी के साइड से आएगी, और जो हॉट एयर है वो किस साइड से आएगी, आपके लैंड के साइड से, इसलिए उसको रेड कलर से मार्क किया हुआ है। अब देखिए हमेशा जो कूल एयर है क्योंकि वो भारी होती है इसलिए उनकी डायरेक्शन कहाँ होती है, नीचे की तरफ, और जो हॉट एयर होती है उनकी डायरेक्शन किस तरफ होती है, ऊपर की तरफ। तो अब यहाँ पर अगर अपन देखें तो जो सी ब्रीज है वो यहाँ से भी आ रही है, लेकिन उन्होंने डायरेक्शन कौन सी बनाई हुई है, अपवर्ड। यहाँ पे जो सी ब्रीज है वो तो बिल्कुल उल्टा है, यहाँ पे क्या दिखा रहे हैं कि गर्म हवा इस साइड आ रही है, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, ठीक है। समझ में आ रहा है? ये देखिए गर्म हवा क्या सी की तरफ से आएगी, नहीं, ठंडी हवाएं आएंगी। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पर ठंडी हवा आ रही है, वो भी किस डायरेक्शन से, नीचे की तरफ से, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। और जो गर्म हवा है वो ऊपर उठ रही है, वो कहाँ जा रही है, ऊपर की तरफ, तो ये गर्म ऊपर है और ठंडी हवा नीचे है, इसलिए ये सही है। और दूसरी चीज इसलिए भी सही है क्योंकि ये सी से लैंड की तरफ आ रही है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो एरो बिल्कुल भी अपोजिट है, यहाँ पे ठंडी हवा कहाँ जा रही है, सी की तरफ, और गर्म हवा किस साइड आ रही है, लैंड की तरफ, तो ये भी गलत है। तो राइट ऑप्शन क्या होगा आपका, राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि सी ब्रीज जो है वो हमेशा सी से लैंड की तरफ आता है। और दूसरी चीज, सी ब्रीज का मतलब ही यही होता है कि ठंडी हवाओं का लैंड एरिया तक पहुंच जाना। क्लियर? तो चलिए देख लेते हैं इसका ऑप्शन। तो जी हाँ, इसका ऑप्शन है option number C, air above the lands gets heated and rises up and it is replaced by the cool air from the sea, giving rise to sea breeze. जैसा मैंने आपको बताया कि ठंडी हवा जो है वो सी की तरफ से लैंड की तरफ जाती है। क्लियर? तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट। आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे। वेल, आप लोग सिर्फ ऑप्शंस पर मत देखिए, जो मैं समझा रही हूँ उस चीज को भी समझते चलिएगा, तभी आपको ये ऑप्शंस हमेशा याद रहेंगे। क्लियर? तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या पूछा गया है। Figure shows a child blowing air. यहाँ पर एक फिगर है, ठीक है, ये दिखा देती हूँ मैं आपको पहले, ठीक है। यहाँ पर एक चाइल्ड है जो कि एयर को ब्लो कर रहा है, ठीक है। So figure shows a child blowing air with a straw near the opening of another straw. यहाँ देखिए, यहाँ पे दो स्ट्रॉ लगी हुई हैं, ये एक स्ट्रॉ इसके मुंह में है और एक स्ट्रॉ यहाँ पर लगी हुई है। तो ये यहाँ अपने मुंह से एयर को ब्लो कर रहा है, किस तरफ? एयर दूसरे स्ट्रॉ के एक एंड पर। So Uh, a child blowing air with a straw near the opening of another straw which has its other end in a soft drink bottle. जिसका जो दूसरा एंड है वो किस तरफ है? सॉफ्ट ड्रिंक की बॉटल में। ये देखिए, एक एंड ऊपर है, एक एंड नीचे है। It was observed that the level of the soft drink in the straw rises up as soon as air is blown over its open end. अब ये देखा जा रहा है कि जब जब वो बच्चा हवा को ब्लो करता है तब तक कोल्ड ड्रिंक का जो लेवल है वो ऊपर उठता जाता है। Which one of the following best explains the reason for rise in level of the drink? अब ऐसा क्या हो रहा है जिसकी वजह से ये जो ड्रिंक है वो ऊपर की तरफ आ रहा है? तो चलिए पहले अपन ऑप्शंस देख लेते हैं। Blowing of air decreases the pressure over the opening of the straw, ठीक है। The straw of the soft drink bottle collapse when air is blown over its open end. Blowing of air warms up the air inside the straw, या फिर blowing of air increases the pressure on the surface of the soft drink in the bottle. चलिए तो वेल आपको एक कॉन्सेप्ट हम याद दिला दें कि अगर बहुत तेज हवा को आप हाई प्रेशर एरिया में डालते हो तो वो किस में कन्वर्ट हो जाती है? लो प्रेशर एरिया में। मतलब स्पीड में अगर हवा आएगी तो प्रेशर किसी भी जगह का कम हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या कर रहा है बच्चा, हवा को डाल रहा है, मतलब थोड़ी हवा तेजी से डाल रहा है, किस पर? स्ट्रॉ के ऊपर। तो जब जब वो स्ट्रॉ पर क्या कर रहा है, हवा डाल रहा है, तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, उसके अंदर का जो प्रेशर है, ठीक है, वो कम हो रहा है। मतलब कि वहाँ जो एयर मौजूद थी वो कम हो रही है, ठीक है। सो जैसे जैसे हवा कम होती जाएगी, जो नीचे का लिक्विड है, जो पानी है, वो ऊपर की तरफ उठता जाएगा। ये आपने कब देखा होगा? ये आपने देखा होगा कि जब आप पानी को, आ, अब आप स्ट्रॉ से पानी पी करके देखते हैं या कोई कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, तो आप ऊपर जो सब, जब आप पानी को सक करते हैं तो साथ में एयर पहले आ जाती है, तो एयर के प्रेशर के कम होने से क्या होता है कि जो आपका लिक्विड है ना वो ऊपर की तरफ उठना शुरू हो जाता है। तो यही वजह है कि जब ये ब्लो कर रहा होगा एयर को तो क्या हो रहा है, वहां पर प्रेशर डिक्रीज हो रहा है। तो blowing of air decreases the pressure over the opening of the straw, ठीक है। स्ट्रॉ के ऊपर प्रेशर कम हो रहा है, इसीलिए क्या होगा, इसीलिए जो पानी है वो ऊपर की तरफ उठ रहा है, ठीक है। The straw of the soft drink bottle, इसका ऑप्शन तो नंबर ए ही है, बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं कि क्यों गलत है। The straw of the soft drink bottle collapse when air is blown over its open end. क्या वो जो स्ट्रॉ है वो कोलैप्स हो सकती है? जी नहीं, ऐसा नहीं होता है। Blowing of air warms up the air inside the straw. Well, अगर आप ब्लो, एयर को ब्लो करते हो तो क्या वो अंदर की जो स्ट्रॉ के अंदर जो एयर है उसको गर्म कर देगी क्या? नहीं, ऐसा नहीं होता। जब अपन जब तक हीटर हीट नहीं दें तब तक कोई भी चीज़ वार्म अप नहीं हो सकती। फिर क्या है, blowing of air increases the pressure on the surface of soft drink in the bottle. Well, क्या ब्लो करने से प्रेशर बढ़ता है? तो नहीं। आपको बस हमेशा ये याद रखना है कि जब भी आप तेज़ी से हवा डालते हैं या फिर तेज़ी से स्पीड में हवा आती है, एयर आती है, तो प्रेशर हमेशा कम होता है। इसीलिए blowing of air decreases the pressure. इसी प्रेशर के कम हो जाने की वजह से क्या होगा, the level of the soft drink in the straw rises up as soon as the air is blown over its open end. तो जो सॉफ्ट ड्रिंक का लेवल है वो इसी कारण से ऊपर आ रहा है। तो देखिए इसका राइट ऑप्शन यही है, blowing of air decreases pressure over the opening of the straw, right. चलिए तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्ड को करते हैं यहाँ से क्लियर और आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। Following are the precautions one must take in case a storm, a storm is accompanied by lightning, ठीक है। सो भाई uh, आपको इसमें से बताना है कि इस ये सभी प्रिकॉशंस हैं, ठीक है, जो कि जब लाइटनिंग आती है या स्टॉर्म के केस में जब आपका लाइटनिंग की कंडीशन हो तो हमें इन सभी में ये सारे प्रिकॉशंस लेना चाहिए। So do not take shelter under a tree, तो आपको बताना है कि कौन कौन सा ऑप्शन सही है। So do not take shelter under a tree और do not take shelter under umbrella with a metallic end, do not take shelter in open garages, storage sheds etcetera, do not take shelter in a bus in the open, which one of these is not correct. अब आपको बताना है कि किस कौन सा करेक्ट नहीं है। तो वेल लाइटनिंग अगर आ रही है तो आपको बिल्कुल भी ट्री के नीचे तो खड़ा नहीं होना चाहिए। तो do not take shelter under a tree is a right answer, ठीक है। Do not take shelter under an umbrella with the metallic end, तो मैंने आपको बताया था जब मैं पढ़ा रही थी आपको कि जी हाँ, अगर मेटालिक एंड है अम्ब्रेला का तो वो जल्दी से ही करंट को कैच कर लेगा, ठीक है, क्योंकि करंट को पाथ मिल जाएगा और वो मेटल से होता हुआ आपकी बॉडी तक पहुंच जाएगा। तो इसलिए ये भी ठीक प्रिकॉशन है। नेक्स्ट क्या है, do not take shelter in open garages, storage sheds. Well ये जो गैरेज होते हैं या शेड्स होते हैं, इनके इन सभी में मेटल का मटेरियल यूज होता है। इसी कारण से कहा जाता है कि भाई ऐसी जगह पर आप बिल्कुल भी शेल्टर ना लें, ठीक है। Do not take shelter in a bus in the open. Well क्या आपको बस में भी शेल्टर नहीं लेना चाहिए? तो ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। क्या है कि अगर बिजली चमक रही है, बहुत ज़्यादा लाइटनिंग हो रही है, स्टॉर्म की कंडीशन है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, आप बस या कार के अंदर आसानी से बिल्कुल सेफली बैठ सकते हैं, क्योंकि बस और जो कार की बॉडी है वो मेटालिक नहीं होती, वो इस तरीके की होती है कि वो लाइटनिंग को कैप्चर नहीं करेगी। तो इसीलिए इसका ऑप्शन क्या है, फोर्थ। तो जो ऑप्शन नंबर डी है ये होगा इसके लिए सही ऑप्शन, कि इनमें से जो करेक्ट नहीं है वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ। क्लियर? चलिए तो आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट देखेंगे question number five. Which of the following place is most likely to be affected by the cyclone? Well, इनमें से कौन सी ऐसी जगह है जो कि साइक्लोन से सबसे जल्दी अफेक्टेड होगी? तो मुंबई, पुरी, गोवा, पोरबंदर। अब देखिए मुंबई की बात करें तो वो भी सी के पास ही है, पुरी की बात करें तो वो तो बिल्कुल ही सी एरिया से घिरा हुआ है, गोवा और पोरबंदर। तो जो पुरी की जो लोकेशन है ना वो इस तरह से है कि सबसे ज़्यादा ये उड़ीसा में है, ठीक है, और गोवा, पोरबंदर ये सभी फिर भी as compare to Puri safe conditions में है, ठीक है। इसीलिए क्योंकि पुरी तो जो है वो बिल्कुल सी पर ही बसा हुआ देश है और वो उड़ीसा के अंदर आता है जो कि सबसे ज़्यादा साइक्लोन अफेक्टेड एरिया है, ठीक है। तो यही कारण है कि इनमें से जो सबसे ज़्यादा अफेक्ट होगा वो होगा पुरी पर, ठीक है, क्योंकि जो इंडियन ओशियन है वो डायरेक्ट अपने पुरी को टच करेगा और जो भी साइक्लोन आएगा वो सबसे पहले पुरी पर आएगा, राइट। तो चलिए यहाँ पर ये क्वेश्चन खत्म करेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखेंगे। A curtain is hanging at the entrance of a room. एक एंट्रेंस है रूम का, ठीक है, उसके सामने क्या लगा हुआ है, कर्टन लगा हुआ है। A long corridor runs at right angle to the door, ठीक है, मान राइट एंगल मतलब इस तरह से है ना, ये डोर है, ठीक, और इसके राइट एंगल पे क्या है, एक आ, क्या लगा हुआ है, कॉरिडोर लगा हुआ है, right. So that is it is parallel to the curtain, मतलब जो जैसे ही आपका रूम है तो ये कर्टन लगा हुआ है और ये आपका कॉरिडोर है जस्ट सामने, तो मतलब कॉरिडोर और कर्टन कैसे हो गए एक दूसरे से, बिल्कुल parallel. So if a strong wind blows along the corridor, the curtain will be तो get pushed inside the room, get pushed outside the room, या get collect towards one end, या स्विल्ट, या रिमेन अनइफेक्टेड। वेल अगर पैरेलल कोई चीज़ है, ठीक है, पैरेलल है अगर ये कर्टन इसके बिल्कुल, और ये रूम आपका इसके साथ 90 डिग्री का एंगल बना रहा है इस तरह से, तो रूम और ये जो कर्टन है ना, कर्टन का जो दरवाजा दरवाज़ा है, जो डोर उसके ऊपर लगा हुआ कर्टन, इस कॉरिडोर के साथ अगर पैरेलल है तो पैरेलल है इसका मतलब इसके ऊपर इफेक्ट कैसा होगा, बिल्कुल सेम होगा, ठीक है। तो पैरेलल है मतलब कि अगर दोनों चीज़ पैरेलल है इस तरह से, तो हवा अगर यहाँ से आ रही है तो कर्टन किस साइड पर जाएगा, बाहर ही जाएगा, ठीक है।
अगर ऐसी आती हवा तो कर्टन अंदर जाता, लेकिन क्योंकि कॉरिडोर जो है वो पैरेलल किस किसके साथ में पैरेलल है, कर्टन के साथ में, तो पैरेलल है, इसलिए जब हवा ऐसे आएगी तो कर्टन भी कैसे जाएगा, आउटसाइड ऑफ द रूम। तो get put put pushed outside the room इसका राइट ऑप्शन है। तो देख लेते हैं, तो जी हाँ, आंसर नंबर सिक्स क्या है आपका, B, get pushed outside the room. आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। Why is Chandigarh unlikely to be affected by the cyclone? Well, क्या चंडीगढ़ की लोकेशन कैसी है? चंडीगढ़ की लोकेशन ऐसी है कि वो सी एरिया के पास नहीं है, इसलिए यहाँ पर साइक्लोन आने की जो कंडीशंस है वो सबसे कम होगी। तो Chandigarh is unlikely to be affected by the cyclone as it is not near the sea और ओशियन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। Name the ocean which is mainly responsible to bring rain bearing monsoon winds to the Kerala coast in June every year. तो कौन सा ओशियन है जिसकी वजह से हर साल जून में केरला कोस्ट में बारिश होती है? तो इंडियन ओशियन की वजह से क्या होता है, मेनली ये जो बारिश है वो होती है। तो Indian Ocean is mainly responsible to bring rain bearing monsoon winds to Kerala coast in June every year. हर साल जून में जो हवा बारिश होती है वो किसकी वजह से होती है, इंडियन ओशियन के कारण। क्लियर? चलिए आगे बढ़ेंगे और देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है। Question number nine very short answer type questions का है, जो कि आपको फिल इन द ब्लैंक्स इसमें करना है। एयर अराउंड अस एक्सर्ट्स, अब हमारे आसपास जो एयर है वो क्या एक्सर्ट करती है, तो एक टॉपिक आपको पता है एयर एक्सर्ट्स प्रेशर, तो भाई आपको पता है कि एयर प्रेशर डालती है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा ऑप्शन, यहाँ पे हो जाएगा pressure. The moving air is called, moving air को हम क्या कहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह तक जाने वाली एयर को हम विंड कहते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, wind. Clear? The main cause of wind movement is uneven dash on the earth. तो भाई विंड किसकी वजह से बहती है, अनइवन हीटिंग की वजह से, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका सही ऑप्शन हीटिंग, क्योंकि जो अनइवन हीटिंग है उसकी वजह से लो प्रेशर एरिया क्रिएट होता है, हाई प्रेशर एरिया क्रिएट होता है, और उसी लो प्रेशर हाई प्रेशर के एरिया की वजह से हाई प्रेशर से हवाएं जो है वो लो प्रेशर की तरफ जाती हैं। क्लियर? अब high speed wind can cause cyclone in regions of dash pressure. अब हाई स्पीड विंड कहाँ पर जाएंगी? ऑब्वियस सी बात है हाई प्रेशर विंड जो है वो लो प्रेशर एरिया की तरफ जाती हैं। तो भाई साइक्लोन जो है वो आपको मैंने बताया था कि लो प्रेशर पॉइंट जब क्रिएट हो जाता है तो उसके आसपास बहुत तेज़ी से हवाएं हाई प्रेशर पॉइंट से आना शुरू हो जाती हैं। तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, यहाँ पर आएगा लो। ठीक है, so first is air around us exerts pressure, the moving air is called wind, the main cause of wind movement is uneven heating on the earth and high speed wind can cause cyclone in regions of low pressure. Right, आगे बढ़ेंगे, इसे करते हैं क्लियर। ये सारे हैं ऑप्शंस आपके फिल इन द ब्लैंक्स के।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। State whether the following statements are true और फॉल्स। आपको बताना है कि ये जो स्टेटमेंट्स हैं वो सही हैं या फिर गलत है। If winds flow from land to the ocean then it is day time. अब आप थोड़ा सा क्वेश्चन को पढ़े और अपने दिमाग में इमेज क्रिएट करें। इमेज नहीं क्रिएट करते तो फटाफट से पेंसिल और अपना पेपर लीजिए और देखिए कि क्या सही होना चाहिए। If wind flows from land to ocean, अगर डे टाइम है, ठीक है, पहले वाले को अगर आप डे टाइम की बात करो तो ज़्यादा लो प्रेशर एरिया कहाँ होगा? लो प्रेशर जो एरिया है वो होगा आपका लैंड पर, ठीक है, और हाई प्रेशर एरिया कहाँ पर होगा? हाई प्रेशर एरिया होगा सी पर। दैट मीन्स कि हवाएं कहाँ से कहाँ चलना चाहिए दिन के टाइम पर, तो डे टाइम में जो हवा है वो सी से लैंड की तरफ चलना चाहिए, ठीक है। So if wind flow from land to the ocean, तो क्या ये डे टाइम है? तो ये क्या डे टाइम के टाइम पर लैंड से ओशियन की तरफ चलती है क्या? जी नहीं, राइट, क्या है? ओशियन से लैंड की तरफ चलती है, इसलिए ये क्या हो जाएगा? इसलिए ये हो जाएगा फॉल्स, ठीक है। देख लिया आप लोगों ने डायग्राम। डायग्राम को देख करके आपको याद रखना है कि भाई क्योंकि लो प्रेशर एरिया है और सी जो है वो हाई प्रेशर एरिया का होता है इस टाइम पर, इसलिए हवा कहाँ से कहाँ चलना चाहिए? ओशियन से लैंड की तरफ। A very high pressure system with very high speed wind surrounding it forms a cyclone. क्या बहुत तेज हवाएं किसी आ, बहुत हाई स्पीड की हवाएं जो है हाई प्रेशर सिस्टम के आसपास जब घूमती जाएं तो उससे साइक्लोन बनता है क्या? जी नहीं। साइक्लोन में क्या होता है? साइक्लोन में बेसिकली बीच में होती है आई, ठीक है, ये क्या होती है? साइक्लोन की आई, जिसको अपन क्या कहते हैं, जो कि होता है एक्चुअल में लो प्रेशर एरिया। क्या होता है? लो प्रेशर एरिया, ठीक है। इसके आसपास ना बहुत तेजी से हवाएं चलती है, ठीक है, और ये हवाएं हाई स्पीड की होती हैं। कैसी होती हैं? हाई स्पीड की विंड्स होती हैं, एयर्स होती हैं। तो क्या ये ऑप्शन इस केस में सही है कि very high pressure system with very high speed wind surrounding it forms a cyclone? जी नहीं। लो प्रेशर सिस्टम के सराउंड में क्या होता है? हाई स्पीड की हवाएं बहती है, वो साइक्लोन को फॉर्म करता है। क्लियर? तो इसलिए ऑप्शन नंबर सेकंड भी क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सेकंड भी फॉल्स रहेगा, ठीक है। आगे देखते हैं, the coast line of India is not vulnerable to cyclones, ठीक है। सो इसका मतलब क्या है कि क्या साइक्लोन की चपेट में कोस्ट लाइन एरियाज नहीं आते? तो भाई कोस्ट लाइन एरियाज तो आते ही हैं, क्योंकि वो तो सी के बिल्कुल पास में बसे हुए रहते हैं, तो इसलिए ये भी फॉल्स हो जाएगा।
Warm air is lighter than cool air. क्या गर्म हवा ठंडी हवा से आ, क्या होती है, लाइट होती है? तो जी हाँ, बिल्कुल होती है। तो ये हो जाएगा ट्रू, क्योंकि आपने देखा है कि गर्म हवा कहाँ पर होती है, वार्म एयर्स हमेशा ऊपर की तरफ रहती हैं और जो कोल्ड एयर है वो हमेशा नीचे की तरफ रहती है। इसीलिए हम इससे ये समझ जाते हैं कि जो आपकी गर्म हवाएं हैं वो हल्की होंगी और जो ठंडी हवा होगी वो गर्म होगी। ठीक है, तो ये ऑप्शंस आप देख सकते हैं, false false and true, last one is true, बाकी सारे आपके फॉल्स थे। चलो आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। The ex, to expel hot air out of the kitchen, A has an exhaust fan fitted on the window. मान लीजिए ये दो घर हैं, ठीक है, ये ए का घर है और ये बी का घर है। अब इसने क्या किया भाई, एग्जॉस्ट फैन को लगा दिया अपने विंडो पर। कहाँ लगा दिया? विंडो पर। Fitted on the window of our kitchen, उसके किचन का जो भी विंडो था उसमें उसने लगा दिया। And B has a similar exhaust fan fitted on the wall near the ceiling of her kitchen. भाई मान लीजिए कि इसकी वॉल है, एक सीलिंग है, ठीक है, तो इसने अपना एग्जॉस्ट फैन यहाँ पे लगाया हुआ है, ठीक है, ये रही इसकी window. Clear? So which of the exhaust fan will expel the hot air more effectively, explain why. देखिए जो गर्म हवा होती है, ठीक है, जब भी अपने किचन में अपन काम करते हैं तो स्टीम प्रोड्यूस होती है, अपन ये कह सकते हैं कि हॉट एयर प्रोड्यूस होती है। तो गर्म हवा किस तरफ जाती है? गर्म हवा हमेशा सीधे ऊपर की तरफ जाती है, ना तो वो लेफ्ट मुड़ेगी, ना राइट मुड़ेगी, ना नीचे रहेगी, वो कहाँ जाएगी? सीधे ऊपर। तो जितना ऊपर आपने सीलिंग फैन लगाया हुआ है उतनी जल्दी वो क्या करेगा, उस हवा को कैच करेगा। तो इसीलिए जो बी है उसने बहुत अच्छा काम किया कि उसने सीलिंग के ऊपर लगा दिया सीधे एग्जॉस्ट फैन, ताकि जो भी गर्म हवा घर में आ रही है, किचन के खाना बनने से आ रही है, वो सीधे उस सीलिंग फैन से होते हुए बाहर चली जाएगी और आपके घर का टेम्परेचर मेंटेन रहेगा। लेकिन इसने क्या किया, इसने तो विंडो पे लगाया हुआ है, तो भाई इसका जो सीलिंग फैन है वो काम तो करेगा लेकिन इतना इफेक्टिवली काम नहीं करेगा जितना कि बी का लगाया हुआ सीलिंग फैन काम करता है, राइट। चलिए, तो आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा कि क्या इसका आंसर होना चाहिए था। तो B's exhaust fan will expel the hot air more effectively because hot air rises up, so being at a greater greater height than A is exhaust fan, volume of air that will reach to B's exhaust fan will be more, क्योंकि जो एयर है वो ज़्यादा कहाँ पर जाएगी, इस बी की तरफ जाएगी और यहाँ पे तो बहुत मुश्किल से कुछ थोड़ी बहुत पहुँचेगी जिसको वो एब्जॉर्ब करेगा, बाकी इसके ऊपर चली जाएगी। क्लियर हुआ आपको? चलो, तो अगर आपके घर में एग्जॉस्ट फैन लगने वाला है तो आप बताइएगा कि भाई सीलिंग के ऊपर लगाएं, सीलिंग के पास लगाएं, ताकि आसानी से क्या हो सके, ताकि आसानी से गर्म हवा बाहर निकल सके। चलिए, सो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखेंगे। Why it is advisable not to shut all the doors and windows during a storm? Well, अब जब स्टॉर्म की कंडीशन आती है तो मतलब क्या होगा स्टॉर्म की कंडीशन में? स्टॉर्म के फैक्टर्स याद करिए। बहुत हाई स्पीड में हवा चलने लग जाएगी, बहुत तेज़ी से बिजली चमकेगी, थंडर होगा, रेन होगी। तो थंडर और रेन से तो भाई बचने के लिए हम घर के अंदर रह सकते हैं, लेकिन जब बहुत तेज़ हवा चलती है ना, वो भी स्टॉर्म के टाइम की बात कर रहे हैं, तो आपको अपने घर के दरवाजे खिड़कियाँ पूरी तरीके से इसलिए बंद नहीं करना चाहिए क्योंकि क्या होगा कि अगर आपने पूरा अपने घर को पैक कर लिया, ठीक है, तो आपके घर में जो हवा है ना, ठीक है, वो क्या करेगी, उस छत को उड़ा करके ऊपर की तरफ ले जाएगी। क्योंकि क्या होगा, तेज़ी से चलने वाली हवाएं आपके रूफ के ऊपर लो प्रेशर एरिया क्रिएट कर देगी। अब हमारे घर में कुछ ना कुछ एयर तो होगी ही होगी, तो ये एयर क्या करेगी, फिर सीधे जाकर के रूफ को उड़ा देगी, ठीक है। इसलिए क्या कहा जाता है कि प्रॉपर वेंटिलेशन हो, जो हाई स्पीड में हवा आ रही है वो आपके घर में भी क्या बना दे, लो प्रेशर एरिया बना दे, तो इसलिए प्रॉपर वो इधर से उधर निकल जाए, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। अगर आपने पैक कर दिया तो आपके घर के अंदर कैसा प्रेशर हो जाएगा, हाई प्रेशर, ऊपर हो चुका है लो प्रेशर, तो अब घर के अंदर की जो हाई प्रेशर की हवाएं थी वो किस साइड जाएंगी, सीधे ऊपर की तरफ जाना चाहेंगी जहां पर लो प्रेशर है, तो इसलिए क्या हो जाएगा कि रूफ आपका इस कंडीशन में टूट सकता है। It is advisable not to shut all the doors and windows during a storm in order to avoid the roof of the house getting blown away due to the low pressure created by the heavy wind. क्योंकि हैवी विंड ऊपर की तरफ जब यहाँ से इस तरह से जाएंगी, ठीक है, तो क्या होगा, यहाँ पर लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाएगा, क्योंकि जब हाई स्पीड में हवा जाती है तो क्या क्रिएट हो जाता है, लो प्रेशर। तो इसकी वजह से जब हवा अंदर की जो आपकी है, घर के अंदर की जो हवा है उसकी वजह से ये जो आपका छत है वो टूट सकता है। क्लियर? चलो तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 12 करते हैं खत्म, आगे पहुंचते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। So a flat in Mumbai with a balcony facing the sea has some clothes hang on the clothes line in the balcony. Towards which direction the clothes will be blown in the afternoon? Well, आपको ये बताना है कि एक फ्लैट है, पहले तो आपको बता दें कि एक फ्लैट है मुंबई में जिसका जो बालकनी है वो किस साइड पर है, सी की तरफ है, ठीक है, किस साइड पर है, सी फेसिंग की है, मतलब सी की तरफ वो खुली हुई है। So which direction the clothes will be blown in the afternoon, तो आफ्टरनून के टाइम पर जो क्लोथ्स है वो किस तरफ उड़ते हुए दिखाई देंगे, ब्लो होते दिखाई देंगे। तो वेल अगर यहाँ पर क्लोथ्स टंगे हुए हैं, यहाँ पर मैं बना करके बताती हूँ, ठीक है, तो अगर हवा आएगी तो उनको यहाँ से पड़ेगी, ठीक है, मतलब हवा जो है वो उसके ऊपर यहाँ से, मतलब कि जो क्लोथ्स है वो किस साइड पर जाते हुए दिखेंगे आपको, टुवर्ड्स फ्लैट, क्योंकि दिन के टाइम पर क्या होता है, दिन के टाइम पर जो हवाएं हैं वो सी से लैंड की तरफ चलती है। इसका मतलब यहाँ से हवा आएगी और जो क्लोथ है अगर वो बालकनी में है तो वो उनकी डायरेक्शन किस साइड पर होगी, उनकी डायरेक्शन फ्लैट की तरफ होगी, मतलब इस डायरेक्शन में होगी, ठीक है, समझ में आया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, the clothes will be blown towards the house due to the sea breeze blowing towards the land, क्योंकि आफ्टरनून के टाइम पर, दिन के टाइम पर क्या होता है, जो सी ब्रीज चलती है और सी ब्रीज के चलने की वजह से क्या होता है, सी से क्योंकि आपके मकान की तरफ, फ्लैट की तरफ ये हवा आएगी, तो जो बालकनी जो कि किस साइड पर है, सी की तरफ फेस की हुई है, तो अगर कपड़े ऐसे डले हुए तो उनका मोशन किस साइड पर होगा, टुवर्ड्स फ्लैट। क्लियर? चलिए, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। Figure shows the di-, uh, diagrammatic presentation of the tree in the afternoon along a sea coast. State on which side is the sea, A or B, and give the reason for your choice. Where आपको डायग्राम के थ्रू बताया हुआ है कि यहाँ पर कुछ ट्रीज लगे हुए हैं जो कि दिन के टाइम पर क्या हो रहा है, इस साइड पर रो-, अ, मुड़ रहे हैं, ठीक है, या फिर वो इस साइड पर थोड़े से टिल है। तो आपको बताना है कि भाई पहली बात तो कि आफ्टरनून का टाइम है और किस साइड पर आपका सी कोस्ट होगा, यहाँ पर सी होगा या फिर यहाँ पर होगा। तो मैं आपको बता दें कि दिन के टाइम पर हवा कहाँ से कहाँ चलती है। वेल, हवा चलती है आपकी सी से लैंड की तरफ चलती है। तो जब हवा अगर इस साइड से आएगी तो प्रेशर कहाँ पर पड़ेगा, इधर पड़ेगा, और कोई भी जो ऑब्जेक्ट है वो किस साइड पर टिल्ट होगा, ऐसा, ठीक है। अगर प्रेशर यहाँ लग रहा है तो जस्ट उसी के साथ ऐसा कोई भी चीज़ टिल हो जाएगी। तो अगर सी की जो डायरेक्शन है, अगर सी यहाँ पर है तो हवा आएगी यहाँ से, ठीक है, और जिसकी वजह से ये जो ट्रीज हैं वो किस साइड आपको टर्न दिखाई देंगे, ए की तरफ। तो अगर आफ्टरनून का टाइम है और ये जो पेड़ों के जो आपको डायग्राम दिखाया हुआ है वो इस साइड से झुका हुआ है, इसका मतलब कि जो सी है वो किस साइड पर है, वो है बी की तरफ। Clear? So sea is on B side as in the afternoon, wind is blowing from sea to land known as sea breeze. Clear? चलिए आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। Match column 1 with the column 2, there can be more than one match. Well, आपको बताना है कि आप जब एयर को हीट करते हो, आपको कॉलम 1 में, आ, दिया हुआ है, दो दो ऑप्शंस दिए हुए हैं, आपको बताना है कि ए के लिए कौन सा ऑप्शन सही है, फर्स्ट सही है या सेकंड सही है, और अगर दोनों सही है तो वो भी हमें देखना है। तो जब आप एयर को हीट करते हो तो क्या होता है? सो, आ, एयर को जब अपन हीट करते हैं तो वो एक्सपांड होती है, इसलिए इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर। और साथ ही साथ अगर आप देखें दूसरे ऑप्शंस को तो डिसेंट्स तो मतलब क्या, नीचे की तरफ तो नहीं जाती, कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं होती, लेकिन राइज होती है ऊपर की तरफ, तो इसलिए सेकंड ऑप्शन क्या होगा, फोर्थ। तो ए के लिए राइट ऑप्शंस कौन-कौन से हो जाएंगे, सेकंड एंड फोर्थ। उसी तरीके से ऑन कूलिंग एयर, जब आप, अ, किसी हवा को ठंडा करते हो तो ठंडा करने के टाइम पर क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट होती है, ठीक है। इसी के, इसीलिए जब आप फ्रिज में जब कोई बॉटल रख देते हो तो क्या होता है कि वो आपको थोड़ी सी, अ, ऐसे उसका जो शेप है वो थोड़ा चेंज दिखाई देता है, तो इसलिए क्या हो जाएगी, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगी।
पहला ऑप्शन, और डिसेंड्स मतलब जो भी ठंडी हवाएं होती है वो नीचे की तरफ क्योंकि बहती हैं, तो इसलिए बी के लिए सही सही ऑप्शंस क्या हो जाएंगे, फर्स्ट एंड थर्ड। समझ में आ गया? गर्म हवा करोगे तो वो ऊपर जाएगी और हल्की हो जाएगी, एक्सपैंड हो जाएगी। कोई भी चीज़ जब एक्सपांड होती है ना तो वो हल्की हो जाती है, मतलब अगर सेम फॉर्म में है, पहले अगर भारी थी और एक्सपांड हो गई तो वो हल्की हो जाएगी। उसी तरीके से जब आप हवा को ठंडा करते हो तो वो कॉन्ट्रैक्ट होती है, कॉन्ट्रैक्ट होगी तो हैवी होगी, इसलिए नीचे की तरफ रहेगी, तो डिसेंड्स। क्लियर? आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर 16 को देखते हैं क्या पूछा गया है आपसे। पहेली kept an empty bottle made of plastic inside a refrigerator. देखो वापस से वही क्वेश्चन आया जो मैं आपको बता रही थी। इसको, पहेली ने क्या किया, एक बॉटल को, खाली बॉटल को प्लास्टिक की बनी हुई, उसे रेफ्रिजरेटर के अंदर रख दिया। After few hours when she open the refrigerator she found the bottle had collapsed. अब जब उसने एक घंटे के बाद या कुछ घंटों के बाद उसने जब रेफ्रिजरेटर को खोल के देखा तो उसने देखा कि उसकी बॉटल कोलैप्स हो चुकी है भाई, ठीक है। तो एक्सप्लेन द पॉसिबल रीजन. तो इसीलिए कोलैप्स हो जाती है क्योंकि अगर आप एयर हो, जब बॉटल को उसने पैक किया होगा तो उस बॉटल के अंदर रही होगी एयर, ठीक है। तो ये एयर को अगर आप रेफ्रिजरेटर में रख दो, मतलब आप उसको क्या कर रहे हो, ठंडा कर रहे हो, तो आप उसे जैसे ही ठंडा करने के लिए रख देते हो तो इसका मतलब अंदर की जो हवा है वो ठंडी हो जाएगी, तो क्या हो जाएगी, वो कॉन्ट्रैक्ट होगी, ठीक है, एक्सपांड नहीं होगी। तो कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से क्या होता जाएगा, उसका जो ऊपर का जो स्ट्रक्चर है वो अंदर सिकुड़ता जाएगा। तो इसीलिए the air inside the bottle contract due to the low temperature, hence the bottle collapse due to the outside pressure, ठीक है। अंदर का टेम्परेचर कम था और बाहर के इसलिए क्या हुआ, अंदर जब लो प्रेशर क्रिएट हुआ तो बाहर जैसे ही वो लाई उसे तो वो बाहर के हाई प्रेशर की वजह से कैसी हो गई, कोलैप्स हो गई। क्लियर? आगे आया समझ में? ओके, सो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 17 क्या है? When a strong high speed wind blows an umbrella held upright at times get upturned, ठीक है। जो आपका अम्ब्रेला है वो क्या होता है, जब हाई स्पीड विंड आती है तो आपने देखा होगा कि अम्ब्रेला जो है वो उल्टा हो जाता है, अपन कहते हैं ना उल्टा छाता हो गया। सो, इसका रीजन क्या है? तो वेल देखिए, ये है आपका नॉर्मल अम्ब्रेला, ठीक है। मैं अम्ब्रेला का डिजाइन करके बताऊं, थोड़ा सा ड्राइंग मेरी इतनी बेहतर नहीं है, ठीक है। अब क्या हो रहा है, बहुत तेजी से हवा चल रही है, ठीक है। जब हाई स्पीड विंड इस पर पड़ती है, ठीक है, तो क्या होता है, ये क्या है आपकी हाई स्पीड विंड, ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाएगा, तो रहा ये जो पूरा एरिया है इसमें क्रिएट हो जाएगा लो प्रेशर एरिया। क्या क्रिएट हो जाएगा? लो प्रेशर एरिया। ये लो प्रेशर एरिया के क्रिएट हो जाने की वजह से क्या होता है, यहाँ के जो हाई प्रेशर है, ठीक है, एज कंपेयर टू दिस, ठीक है, यहाँ की जो हाई प्रेशर आपका एरिया है, तो इसकी हवाएं जो है ना उसे अंदर की तरफ से क्या करने लगेंगी, उठाने लगेगी। तो ये लो प्रेशर हो गया, हवा आई यहाँ से और यहाँ से जो हाई प्रेशर से हवाएं थी वो इसको क्या करेगी, ऊपर की तरफ प्रेशर डालेंगी। इसलिए क्या होता है, यहाँ लो प्रेशर बन जाने की वजह से ये हवा ऊपर की तरफ जाना चाहेंगी और ये जो आपका छाता है वो पूरा उल्टा हो जाएगा। ठीक है, so umbrella gets upturned when strong high speed wind blows because high speed wind passing over the umbrella create low pressure. ठीक है, लो प्रेशर क्रिएट कर देती है, जिसकी वजह से जो हाई प्रेशर हवाएं हैं वो ऊपर जाना चाहती है, जो उसके अंदर की जो हवा है वो उसको ऊपर की तरफ उठा देंगी। ठीक है, क्लियर हुआ? चलिए तो आगे बढ़ेंगे, देखेंगे हमारा next question. So question number 18 क्या बोल रहा है, suggest some precautions to be taken to prevent the roof of a tin shed from the flying away during a fierce wind storm. Well, अगर बहुत ज़्यादा हवाओं का खतरा है या फिर स्टॉर्म की कंडीशन है तो कई बार आपने देखा होगा कि जो टिन रूफ होती है वो उड़ करके चली जाती है। ठीक, तो उससे बचाने के लिए या फिर उसको थोड़ा सा सेफ रखने के लिए क्या-क्या हमें प्रिकॉशंस करना चाहिए। तो बस अगर टिन का रूफ है तो उसके ऊपर थोड़े भारी सामान अगर अपन रख दें, थोड़ा वेट रख दें, जैसे कि आप अगर स्टोन्स रख दें, कुछ ऐसा हैवी हैवी मटेरियल उसके ऊपर रख दें, बड़े बड़े वुड के टुकड़े रख दें, तो वो वहाँ पर उसे मेंटेन करके रखेंगे। इसके अलावा ये जो टिन है उसको बहुत टाइट स्क्रू से अपने को टाइट करके रखना चाहिए, स्क्रू की हेल्प से। और, और ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज़ है कि हमें विंडोज़ और जो डोर्स हैं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर कि विंडो और डोर में से किसी एक चीज़ को ओपन रखना चाहिए ताकि प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके, हवा एक जगह से दूसरी जगह पर जाए, ताकि नीचे जो है वो हाई प्रेशर क्रिएट ना हो, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है जब हवा बहुत तेज़ी से आएगी तो टिन के ऊपर जो है वो लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाएगा, जिसकी वजह से अंदर अगर आपने पूरा पैक कर दिया तो हाई प्रेशर की वजह से जो हवा है वो ऊपर जाएगी और आपका जो टिन का रूफ है वो उड़ जाएगा। क्लियर? तो क्या-क्या प्रिकॉशंस ध्यान में रखना है, कुछ शब्दों में आप इस तरह से देख सकते हैं। To prevent the roof of a tin shed from flying away during a fierce, fierce wind storm, following mentioned precautions should be taken. Put heavy stones, bricks etcetera on it, screw it tightly and do not shut all the doors and windows. सारे डोर्स एंड विंडोज को आपको बंद नहीं रखना है। क्लियर? चलिए तो यहाँ पे आई होप क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर आपको मिल चुका है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। Describe an activity to demonstrate that warm air is lighter than cool air. अब आपको बताना है कोई एक्टिविटी करके या फिर आपका डेली लाइफ कोई एग्जाम्पल अगर आपने ऐसा देखा हो कि जिसमें आपको ये समझ में आया हो कि भाई वार्म एयर जो है वो लाइट एयर से कैसी होती है, हल्की होती है। तो बोला आपने देखा होगा कि दिवाली के टाइम जनरली लोग एक कैंडल जला लेते हैं और ऊपर एक, अ, इस टाइप का स्ट्रक्चर जो है, ठीक है, काइट टाइप का स्ट्रक्चर हवा में उड़ता हुआ दिखाई देता है, काफ़ी सुंदर लगता है। तो ये कैसे उड़ जाता है? तो वेल जब आप इस तरह से दो पेपर बैग्स लोगे, ठीक है, वो भी पेपर का ही बना होता है, ठीक है। कैंडल को आप जला करके आसमान में छोड़ देते हैं ना, तो सुंदर सा दिखाई देता है। तो उसका फिनोमेना क्या है, चलिए फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। ऑल्दो अगर जिन बच्चों ने मेरे वीडियोस देखे होंगे इस चैप्टर के तो उनको पता है, लेकिन फिर भी चलिए एक बार और इसको डिस्कस कर लेते हैं। पहले इस फिनोमेना को समझने के लिए क्या करिए, आप दो पेपर बैग लीजिए और उनको बिल्कुल एक स्टिक के साथ बिल्कुल बैलेंस तरीके से लटका लीजिए। एक के नीचे आप कैंडल को जला दीजिए कुछ इस तरह से, ताकि वो पेपर ना जले, इतनी दूरी पर रखना है, और एक के सामने कोई भी कैंडल ना रखें। जब आप दोनों को बैलेंस करोगे तो आप ये देखोगे कि जिस साइड पर कैंडल जल रही है वो वाला हिस्सा थोड़ा सा ऊपर उठ जाएगा। ऐसा क्यों हो रहा है? ऑब्वियस सी बात है, हमारे सराउंडिंग में एयर है, गैसेस है हमारे चारों तरफ, यहाँ पर भी गैस होगी, यहाँ पर भी गैस होगी। जब आपने कैंडल को जला दिया तो यहाँ पर मौजूद जो एयर है वो क्या हो जाएगी, हीटअप हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। गर्म हो जाने की वजह से क्या होगा, ये ऊपर की तरफ उठना शुरू होगी। तो इससे हमें ये समझ में आता है कि जब गर्म हवा ऊपर उठ रही है ठंडी हवा के कंपैरिजन में, दैट मीन्स कि जो हवा है वो लाइट हो जाती है और एक्सपांड हो जाती है, लाइट वेट की हो जाती है। इसीलिए क्या होता है कि यह हवा जब ऊपर जाएगी तो यहाँ पर इकट्ठा होना शुरू हो जाएगी, यहाँ पर एक प्रेशर होगा जिसकी वजह से ये पॉलि ये जो बैग है, ए बैग जो है वो ज़्यादा ऊपर आपको दिखाई देना शुरू हो जाएगा। ठीक है, सो आपको यही एक्टिविटी बता देनी है कि take the two paper bags और empty paper cups of the same size, hang the two bags in the inverted position on the two ends of the metal or wooden stick. Then tie a piece of thread in the middle of this stick, hold the stick by the thread as in a balance. तो ये ज़रूर याद रखें कि आपको दोनों को कैसा थ्रेड को इस तरह से पकड़ना है कि जो दोनों ही कप्स या फिर जो पेपर बैग्स है वो बैलेंस की कंडीशन पर हो। Put a burning candle below one of the bags as shown in the figure, जैसा मैंने आपको बोला था। We observe that the bag below which candle is placed is pushed up. It is due to the reason that on heating the air expands and occupy more space and hence becomes lighter. Hence it proves that the warm air is lighter than the cool air. इससे क्या समझ में आता है कि जो warm air है वो किससे ज़्यादा हल्की होती है, cool air से। क्लियर? चलिए तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को हम करते हैं ख़त्म, आगे बढ़ेंगे, देखेंगे कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty. So the picture, जैसा आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, आप ध्यान से देखिए कि आपको ट्रीज किस तरह दिखाई दे रहे हैं, इस तरह से झुके हुए दिखाई दे रहे हैं। Clear? So the picture uh, the picture in figure shows the tree line along the sea coast on an island near the equator. Equator के पास एक आइलैंड है, उसमें ट्रीज कुछ इस पोजीशन पर है जो कि कोस्ट लाइन एरियाज के हैं। As shown the tree tops are permanently bent in one direction. अब इसमें देखिए कि एक साइड जो है वो परमानेंटली बैंट हो चुके हैं ये। Are the trees bent towards the sea और अवे फ्रॉम इट, एक्सप्लेन। तो ये जो ट्री है ये क्या सी की तरफ बैंड हुए हैं या फिर सी से अपोजिट साइड पर? तो मान लीजिए कि यहाँ पर है आपका सी, ठीक है, और यहाँ पर है लैंड एरिया जहाँ पर वो आइलैंड है, ठीक है। यहाँ पर लगे हुए ट्री जो है वो इस साइड बैंड हुए हैं, क्लियर। ये जैसे कि ये ट्रीज हैं, तो आपको ये बताना है कि भाई ये जो ट्रीज हैं ये इसी तरफ क्यों बैंड है। देखिए आफ्टरनून टाइम पर क्या होता है कि आपका जो लैंड है वो एज कंपेयर टू सी, याद रखिएगा एक एक पॉइंट वाइज चलते हैं। अब दिन का टाइम हुआ, दिन के टाइम पर क्या होता है कि जो लैंड है वो सी के कंपैरिजन में जल्दी क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, क्योंकि सी में क्या है, पानी है। पानी एक ऐसा कंडक्टर है, बैड कंडक्टर ही मान लीजिए इसको, तो ये बहुत जल्दी हीटअप नहीं होता, इसे हीट हो, हीटअप होने में टाइम लगता है। अब वेल यहाँ पर ये जो आपका सरफेस है वो जल्दी गर्म भी हो जाएगी और जल्दी ठंडी भी हो जाएगी। तो आफ्टरनून के टाइम पर क्या होता है कि बहुत जल्दी गर्म हो जाती है। ज़्यादा अमाउंट में गर्म होने की वजह से इसका, इसके पास बहुत ज़्यादा हवाएं जो है ऊपर चली जाती हैं और यहाँ पर वैक्यूम क्रिएट हो जाता है, या सीधे सीधे शब्दों में कहें कि यहाँ पर लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाता है। लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाने की वजह से, यहाँ पर जगह होने की वजह से सी में जो हाई प्रेशर की हवाएं हैं, मतलब बहुत सारी हवाएं जो है वो अब किस साइड आना शुरू हो जाती हैं, लैंड की तरफ आना शुरू हो जाती हैं। अब ये इतनी तेज़ी से आती हैं कि ये जो, ये जो ट्रीज़ हैं वो उसी डायरेक्शन में बैंड हो जाते हैं। रात के टाइम पर क्या होता है कि अब जो आपका सी एरिया है वो as compare to land area थोड़ा सा ज़्यादा गर्म होता है, लेकिन उतना गर्म नहीं हो पाता जितना कि आपका ये जो लैंड एरिया है वो दिन के टाइम पर होता है। तो रात में हवा आपकी लैंड से सी की तरफ तो चलती है, लेकिन उनकी जो इंटेंसिटी होती है वो बहुत ज़्यादा नहीं होती, इसलिए जो पेड़ है ना वो किस साइड झुके हुए रहते हैं, away from the sea, away from sea मतलब इस साइड, क्योंकि हवाएं जो है वो बहुत तेज़ी से किस साइड आती हैं, लैंड की तरफ, इस तरफ आती हैं। क्लियर? सो अगर आपको आंसर देना है, in the coastal region of an island near the equator heating and cooling of air is a regular phenomena. Regularly यहाँ पर हीटिंग कूलिंग होती है क्योंकि वहाँ पर सिर्फ आइलैंड है और एक सी है। So during day time the land gets heated up quickly compared to the water in the sea. Air above the land gets heated and rises up and it is replaced by the cool air from the sea, giving rise to the sea breeze. तो इस तरह से sea breeze होती है। This sea breeze makes the tree to bend towards the land. इसलिए जो, अ, ये ट्रीज हैं वो लैंड की तरफ, अ, क्या हो जाते हैं, बैंड हो जाते हैं और सी से अवे। क्लियर? चलिए तो यहाँ पे ख़त्म करते हैं इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर 20 को। आई होप आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है। आगे बढ़ेंगे, हमारा आखिरी क्वेश्चन है, आ, question number 21। Identify the names of 6 natural phenomena from the following word diagram given in the figure. Well, जो नेचुरल फिनोमिनाज हैं बहुत सारे होते हैं, लेकिन आपको अगर चैप्टर में पूछे गए हैं तो वही फिनोमिनाज पूछे गए होंगे जो कि चैप्टर में है। तो हमने नेचुरल फिनोमिना में साइक्लोन पढ़ा, ह्यूरिकेन के बारे में पढ़ा, थंडर स्टॉर्म्स के बारे में पढ़ा, लाइटनिंग के बारे में पढ़ा है, स्टॉर्म के बारे में पढ़ा आपने, और इसके अलावा आपने किस चीज़ के बारे में पढ़ा है, टाइफून के बारे में आपने पढ़ा। तो आप इन्हीं सारे को, अ, नेम्स को इसमें ढूँढने की कोशिश करें। तो चलिए अपन साथ में ढूंढते हैं। तो अगर इस लाइन में देखूं तो ये नहीं, ये नहीं, यहाँ से भी कुछ नहीं बन रहा, आ, नहीं नहीं, हम्म, ये देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आपका क्या बन रहा है, ह्यूरिकेन, ठीक है, ये हो गया ह्यूरिकेन। आगे चलते हैं, चलिए इस लाइन में और क्या बन रहा है, ये साइक्लोन बन रहा है क्या, नहीं, तो मैं यहाँ पर देख रही हूँ तो ये बन रहा है साइक्लोन, तो ये हो जाएगा आपका साइक्लोन, ठीक है। आगे चलते हैं और देखते हैं नेक्स्ट और क्या हो सकता है। चलिए तो आ, और आगे देखें टॉर्नेडो, देखो यहाँ पे टॉर्नेडोज आपको दिख रहे हैं, ठीक है, ये भी साइक्लोन का एक मतलब साइक्लोन की तरह ही होता है, लेकिन सी में नहीं है, आपको ऐसा आसमान दिखाई देता है। मैंने आपको बताया था किस तरह से ऐसा कहीं कहीं आपको अपने विदेशों में ज़्यादा होता है, इंडिया में नहीं होता ये, ठीक है। बादल इस तरह से काले बादल आपको दिखाई देते हैं। फिर इसके बाद देखें अगर इसी लाइन में तो यहाँ पे स्टॉर्म स्टॉर्म भी दिख रहा है। देन इसके बाद और क्या दिख रहा है हमें, वेल यहाँ अगर अपन देखें ध्यान से तो ये हो जाएगा आपका लाइटनिंग, ठीक है। और इसके अलावा और कुछ है क्या, इसके अलावा भाई, इसके अलावा भी देख लेते हैं। हम्म चलिए आप इसकी प्रैक्टिस करिएगा। अपने को टोटल कितने नाम ढूंढने हैं, अपने को टोटल नाम ढूंढने हैं छः, तो लिख लेते हैं अपन एक और, जी हाँ थंडर स्टॉर्म, जी हाँ वही लग रहा था, ये हो जाएगा आपका थंडर स्टॉर्म, राइट। तो चलिए ये हो गए वो छह नाम जो कि हमें आइडेंटिफाई करने थे। पहला है आपका, मैं इसे रफ कर देती हूँ यहाँ से, ह्यूरिकेन, फिर है आपका साइक्लोन, फिर ये हो जाएगा आपका टॉर्नेडो, फिर है storm, thunderstorm and lightning. Clear? चलिए तो ये अपना जो जम्बल्ड वर्ड्स थे, हमने इनकी हेल्प से जो भी अपने नेचुरल फिनोमिनास थे उनके नाम फाइंड आउट कर लिए। और इसी के साथ हम ख़त्म करते हैं हमारे चैप्टर नंबर एट का NCERT exemplar solution. Well, अगर आपने कोई टॉपिक मिस कर दिया इस चैप्टर का तो आप देख सकते हैं by W W dot magnet brains dot com. बस आपको साइट पर जाना है तो आपको इस तरह से स्क्रीन दिखेगी जिसमें नीचे की तरफ आप क्लासेस देख सकते हैं। आप जिस भी क्लास में हैं, जैसे आप class 7 में हैं तो class 7 सेलेक्ट करिए। class 7 सेलेक्ट करते साथ ही एक स्क्रीन ओपन हो जाएगी जिसमें आपको कुछ इस तरह से फोल्डर्स दिखेंगे हर सब्जेक्ट के। जब सब्जेक्ट को आपको सिलेक्ट करना है, लाइक science अगर आपको पढ़ना है तो आप उस पर वॉच नाउ करें। वॉच नाउ करते साथ ही नीचे चैप्टर वाइज आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा। जो भी चैप्टर पढ़ना है उसका topic, sub topic, everything is there. Just आपको टॉपिक पर क्लिक करना है और वीडियो ओपन हो जाएगा। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए क्योंकि जब आप पूरा वीडियो देखेंगे तभी आपको टॉपिक क्लियर होगा। जब आपको टॉपिक समझ में आ जाए तो आप इसे लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके हमें बताइए और वेल इसे शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और चैनल को शेयर करिए उनके साथ भी जो कि आपसे थोड़ी छोटी या बड़ी क्लास में है। दैट इज़ कि आप दूसरी क्लास के स्टूडेंट्स के साथ भी इसे शेयर कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास 100% फ्री क्लासेस हैं from kindergarten to class twelfth. Channel को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी रिसेंट अपडेट है वो आप तक तुरंत पहुंच जाए। वेल मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy. Thank you so much.